मैक्स क्या तुम चाहते हो आपन तुम्हारे दातों को चमका दे सच में? क्या तुम ऐसा कर सकते हो? ये देखो अगर आपन ऐसा करता है तो ये पहले से भी ज़्यादा चमकेंगे हाँ? ओके करो करो आप उनको मिल गया तुम कैसे ही प्रश करना चाहिए तुम लोग तुम अप भी बच्चे हो आचू तुम दादाजी मज़िदार चुप रहा हूँ साम क्या हो गया भी बच्चे हो जरा मुझे देखने दो शोना मत मुझे साम अरे साम इस बारे में इतना परिशान क्यों हो रहे लाए मैं चाह रहा हूँ उसे क्या हुआ अपोन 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 पहले नहीं पहले मुझे लीटीज को हमेशा पहले होना चाहिए दोस्तों अपने बारी का इंतजार करो साम तुम्हे भी सोखने की जरुरात है नहीं मैं ठीक हूँ सुजन पहले आप उनको नहीं पहले साम को नहीं मैंने कहा ना मैं ठीक हूँ ठीक है ठीक है गर्मावा में सुखने के बाद तुम्हे अच्छा लगेगा मैंने कहा ना मैं ठीक हूँ सारी मैंने कहा था मैं ठीक हूँ हेई सैम यह कोई ऐसी बड़ी बात निये भीडू हाँ ऐसा नहीं है कि वो यह करना चाहती थी तुम सब इतना परिशान क्यों हो रहे हो कुस्स अमत करो दोस्तो छोड़ो मुझे किसी की ज़रूत नहीं सैम को क्या होगे लाए वो इतना अजीब हरकत क्यों कर रहे लाए तुम्हें लगता है कि वो बीमार है सर कल रात गिरे उलकापेंट से हमने शक्ति निकाली है और उस शक्ति को हमने इस भाले में कठा किया है उलकापेंट की शक्ति अद्भूत होती है अगर हम इसका इस्तमाल एक मैकामान में करते हैं तो उसकी ताकत को कई गुरा बढ़ा देगा आप वाकई बहुत महान है सर मिनी फोर्स के साथ हुई पिछली मुट भेर में उनमें से एक इस भाले से घायल हो गया था बुलकापेंट की शक्ति ने उसके घाव में प्रवेश किया और उसके अंदर का शैतान बाहर आ गया बहुत जल्द वो हमारे जैसा बनकर सामने आएगा इसका मतलब मिनी फोर्स आपस में लडेंगे ये गया साम ध्यान से क्या तुम चीखो साम? मुझे चुना मत ख़वरतार अगर मेरे पास भी आए तो साम मुझे माफ कर दो वा गई चाहे सुजैन हो या ध्रूफ सब इनसान भेकार है काश ये सब गायब हो जाए साम जल्दी करो चलो टैनी को हाल ही में एक रहसे में उलका पेंट की शक्ति हाथ लगी है वो उलका पेंट पंद्रहुजो प्रकाश वर्ष दूर से एक घनी आकाश गंगा से धर्ती पर आया था इसमें अंत्रिक्ष की धूल के गाढ़े धोसकन होते हैं जिनके अंदर ऐसी गहरी शक्ती होती है जिसकी तुम कल्पना भी नहीं कर सकते अगर डैनी ने उस शक्ती का इस्तेमाल किया तो उसकी शेतानी ताकत और बढ़ जाएगी और वो अजे हो जाएगा अब फोरान यहां से निकलो और नील और डैनी को रोको सार, यस सार मिनी फोर्स तयार हो तयार तयार फोर्स पोर्स तयार फोर्स पोर्स तयार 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 अब लोग आ गए है तो आखिरकार आब आ ही गए बड़ी देर कर दी क्या कहा तुमने डैनी, अब उनको लगता है तुमने वाकिए हमें बहुत याद किया अब उन लोग सच में तुम्हें अब और देखना नहीं चाते तुम्हारे मन में इस वक्त क्या चल रेला है तुम्हें क्या लगता है, मैं इतनी आसानी से मेरे रादे तुम्हें बता दूँगा सब कुछ सही जा रहा है क्या सही जा रहा है अब उनको नहीं पता वो क्या करने वाला है लेकिन ये सब सही नहीं हो रहे ला है जाओ और उन बदमाश मिनी फोर्स के कीड़ों को चुप कर आओ, जल्दे हमला करो मिनी फोर्स, मैं तुम सब को हवा में उड़ा ले जाओं तुम लोग तुबर भी नहीं सकते और हमको ला ले जाना चाहते हो पोचो हमाँ अंतरिक्ष के नालाएक कच्रो मैं तुम्हें अपने साथ ले जाओंगा हटो यहां से लगता है पिछली बार मिले खाव से तुम्हें ज्यादा परेशानी नहीं हुई ये लो मेरा आखरी वाँ साम, साफधार साम, क्या तुम ठीको अगर अपुन लोग वक्त बरबाद करते रहे तो मामला बिगड़ जाएंगा साम, पक्का ना तुम ठीको ठीक है, अब हम उसके ओपर हमले पर ध्यान देते हैं फोर्स गर्ण, तयाद, तयाद उस टूटे हुए तारे की उरजा ने तुम्हें जकर लिया हमारा मिशन कामियाब हुआ हम सब फिर से मिलेंगे बहुत जल्द, तब तक के लिए ध्यान रखो भाग रहे हो, क्या तुम इतने डरपोख हो विखी रुको, इसके यूँ आसानी से भाग जाने की पीछे जरूर कोई बात है सैम, सैम, अपने आपको संभालो सैम सैम को क्या होगे लाए, वो कबसे कुछ अलग सा व्यवहार कर रहे लाए क्या तुम्हें लगता है, वो अपनी कोई चोट छुपा रहा है तुम्हें हमें बताना चाहिए था कि तुम्हें चोट लगी है मुझे बहुत बुरा लग रहा है सैम ओ सैम, हम क्या करें सूजन, मुझे लगता है सैम इस वक बहुत मुश्किल में है मैं साम को इस तरह दर्द में नहीं देख सकती तुम सबसे मस्बूथ हो मैं तुम्हें अच्छा करने के लिए सब कुछ करूँगी साम हाँ अब लोग हमेशा तुम्हारे साथ हैं जल्दी ठीक हो जाओ भीडू सुजैन तुम यहां इतनी देर मेरे लिए रुकी हो नहीं नहीं वो सिर्फ ऐसा दिखा रही है जैसे मेरी चंताओं मेरी परवाहों से मेरा सार वोले हो बहाँ तेर नहीं हो जाए तेर नहीं हो nemms जिसने किसी के लिए इतना दर्द सहन किया हो वो क्यों इन एंसानों के साथ शांती से जीने की सोच रहा है जीन देखो उन लोगों की वजह से तुमने अपनी उड़ने की शम्ता खो दी है ना मेरे साथ चलो हम साथ मिलके इन इनसानों को उनके किये का फल देंगे उसके बाद जानवर और इनसानों पर सिर्फ और सिर्फ हमारा राज होगा यहाँ यहाँ हमार मुष्ख्ष्झे मुष्ष्ष्ष्पके कि अनसाता राद उनके डाद पनके व Cath बाद सौराब त सवराब तय सा सवराब तय संथ्ष्ष्वके को ररो ally आखिरकार तुम वहाँ आ गए जो तुम्हारी जगह है चलो उन इंसानों से साथ मिनने पटते हैं जिन्होंने तुम्हें बुरा बला कहा हाँ, मास्टर डैनी मिनी फोर्स का साम अब हमारे साथ है मैं अब बेहत खुश हूँ कुछ बहुत बुरा हुआ है अभी-अभी हमारे अपने सेम के दिमाग में खलत भरा गया और वो डैनी से जा मिला है ये कैसे हो सकता है मुझे विश्वास नहीं, सेम कभी ऐसा नहीं करेगा मैं सही करे लाए, सेम ऐसा हैच नहीं कि उसे बहलाया जाए उसके पास मिनिफोर्स में सबसे ज्यादा इच्छा शक्ती है टैनी के पास अंधेरे की ताकत है और उलका पिंट की ताकत ने उसे और बढ़ा दिया है उस काली शक्ती ने सेम के बुरे अतीत से जुड़े अंधकार को और बढ़ा दिया है और इसी वजह से वो काली शक्ति की और आकर्शित हुआ सैम का बुरा अतीत? जब सैम छोटा था, उसके पंक इंसानों के गुलेल से खायल हो गए थे और फिर उसने उड़ने की शक्ति खो दी हो, हमें सच में पता नहीं था बिच्छारा सैम सैम, कोई सैम के साथ ऐसा कैसे कर सकता है? हमें टैनी की और से एक वीडियो मिला है अभी हेलो मिनिपोर्स मैं तुम्हें अपने नए साथी से मिलाना चाहता हूँ बाहराओ सैम तुम्हारा भी सैम के जैसे जुड़ने के लिए हमेशा स्वागत है अगर तुम सैम को देखना चाहते हो तो उस वीरान फैक्टरी में आओ मैं भी तुम्हारा स्वागत करूँगा एक छोटी सी मुलाकात के लिए कमांडर, हम जाएंगे और सैम को तुरंत ले आएंगे हमें सैम की मदद करनी होगी भिडू लोग नहीं, जरूरी मात सैम की मदद करना नहीं, बलकि उसकी खुद की मदद करने के लिए मदद करना है अगर वो खुद इससे बाहर नहीं आ सका, तो अंधेरे की ताकत उस पर कबजा कर लेगी और वो कभी भी सामान्य नहीं हो पाएगा सैम इससे पक्का बहार आ जाएगा, अब उनको विश्वास है बिल्कुल, मुझे भी है मुझे भी सैम पर विश्वास है वो बवित्र शक्ती उसकी मदद जरूर करेगी तो दोस्तों अभी जाओ और डैनी से अपने दोस्त को बचाओ सै, येस सैर तुम मेरी सोच से भी जल्दी यहां आ गए मिनी फोल्स टैनी, कायर कहीं के तुमने सैम के साथ क्या किये लाए सैम, तटे रहो सैम, लॉट आओ अब यहां तुम्हारा दोस्त सैम कोई नहीं है यहां सिर्फ मेरा वफादार साथ ही है सैम तुम, क्या किया तुमने सैम के साथ अभी भी तुम्हारे लिए देर नहीं हुई है मेरे साथ जुड के मेरे लिए काम करो क्या तुम्हें सच में लगता है कि हम तुम्हारे सामने घुटने टेक देंगे तो फिर मुझे तुम लोगों के साथ भी उसी तरीके से पेश आना पड़ेगा जैसे मैंने साम के साथ किया हमला करो अभी फोर्स हत्यार तयार फोर्स गान तयार फोर्स तलवार तयार फोर्स यार पोर्स तयार हुथ सम एंकीन को सम्धाल वी डी मस्टर हाँ हाँ हुथ हाँ हो पुआ है बुआ है ही याँ नहीं, साम, रुको साम, तुम ऐसा नहीं कर सकते कैसा लगता है जब कोई पुराना साथ ही हमला करे मुर्ख कहीं के मुझे लगता है अब असली मुकाबला हो जाए साम, खत्म करने का समय आ गया है हाँ, मास्टर नहीं अब उनको मारो पहले अब उनको विश्वास है तुम पे तुम अब उन में से किसी को भी नहीं मारोगे अब तुम्हारा साती नहीं रहा वापस आजाओ, साम साम को क्या होगे लाए वो कबसे कुछ अलग सा विवहार कर रहे लाए देखो, उन लोगों की वज़ह से तुमने अपनी उड़ने की शमता खो दी है ना, क्या तुम मेरा आदेश नहीं मानोगे मैं तुम्हें खत्म कर दूँगा साम, हम तुम्हारे दोस्त हैं मुझे भरोसा है तुम पर, आजाओ हमारे पास अब उन लोग हमेशा एक साथ थे तुम दोस्त हो हमारे साम ये कीड़े जो इंसानों के साथ ही हैं हमारे दुश्मन है हमला करो उन पर अभी तुम कैसे ही फ्रश करना चाहिए ओ साम अब लोग हमेशा तुम्हारे साथ है मैं वो सब करूँगी जिससे तुम बेहतर हो जाओ साम तुम क्या कर रहे हो साम माफ करना शुक्रिया दोस्तों साम अखिर कर अपने होश में आ ही गया मुझे पता था तुम लोट आओगे अगर ये सब इस तरह होना है तो मैं तुम्हें कुछ ज्यादा ताकत पर दिखाता हूँ मैं कमॉन बाहर आओ ये मैं कमॉन आ ही गया फोर्स कास बुलाने का वक्त आगे लाए फोर्स कास तयार हो तयार इस मैं कमॉन की ताकत उलकापिंड की ताकत से बढ़ गई है मैं इस बदमाश से अभी निपटता हूँ बच्चों माक्स विक्टी माक्स एक और हमला और फोर्स बॉट काम नहीं करेगा मैं भी माक्स और अपनों नहीं लड़ सकता सैम, लीना, आगे आओ और हमला करो हमें शक्तिशाली लेजर से कैसे बचे लीना, चलो दो रोबोर्ट जोड़ कर हमला करें हमारे पास जोडने की ताकत नहीं है मैक्स, विकी, हमें अपनी सारी ताकत भेजो अभी के अभी ठेक है, एनर्जी ट्रांसफर एनर्जी ट्रांसफर पूरा हुआ हम लड़ते हैं सच्चाई के लिए फोर्स बाट प्यूजिन हो गया हमले का वक्त आगया सूपर फोर्स रिंग, हमला अब अपनी सारी बच्ची हुई ऊर्जा इखटी करते हैं आखरी हमले के लिए लीना, तैयार हो बिलकुल वोर्स बोर्स बाट हमला हम में कर्द दिखाया सुजन, मैंने सुना तुमने पूरी रात मेरी देखबाल की शुक्रिया मुझे खुशी है कि अब तुम थीख हो तुम यह अंदाजा भी नहीं है कि हम कितने परिशान थे मैं खुश हूँ, जाओ यहां से